हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Tarun Malik और स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम समझेंगे Relative Reference किसको कहते हैं MS excel के अंदर। Relative Reference का मतलब होता है कि एक सेल में हमने क्या फॉर्मूला लगाया है वही दूसरे सेल में अगर हम कॉपी करते हैं। जैसे कि मैं करके दिखाता हूँ, मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल के लिए लिया है टोटल रेवेन्यू और टोटल एक्सपेंस। तो नेट इनकम बनेगी हमारी रेवेन्यू माइनस एक्सपेंस। तो इसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे is equal to B three minus C three, तो ये हमारा नेट इनकम आ जाएगी सिक्स नाइन फाइव जीरो। लेकिन अगर हमको ये सबका कैलकुलेशन करना है, पूरी हमारे पास एक हज़ार दो हज़ार लंबी सेल है, तो हम सिंपली क्या करेंगे, इस सेल को सेलेक्ट कर लेंगे जिसमें हमने फॉर्मूला लगाया है और उसको नीचे ड्रैग डाउन करेंगे तो ये फॉर्मूला सारी सेल में कॉपी हो जाएगा और सबकी नेट इनकम निकल के आ जाएगी। लेकिन और जब हम किसी भी सेल पर डबल क्लिक करेंगे तो ये हमको फॉर्मूला दिखाएगी कि इस, इस सेल के अंदर क्या फॉर्मूला लगा हुआ है। जैसे कि जून के अंदर लगा हुआ है B eight minus C eight, तो बी एट का मतलब two one five four five minus one four zero five eight, तो हमारा ये एक्सपेंस शीट निकल के आ गई सेवन फोर एट सेवन। तो इसके अंदर ये फॉर्मूला है। अगर हम इसके ऊपर वाली सेल में डबल क्लिक करेंगे तो उसके अंदर दूसरा फॉर्मूला लगा हुआ है। इस वाली सेल में डबल क्लिक करेंगे तो B five minus C five, इस सेल में डबल क्लिक करेंगे तो B seven minus C seven. लेकिन अगर हमारे पास आठ दस पंद्रह बीस सेल हैं तो ये ईजी रहता है। लेकिन अगर हमारे हमारे पास डेटा ज़्यादा है, एक हज़ार दो हज़ार पाँच हज़ार सेल्स हैं, तो हम सिंपली क्या करेंगे, पहले खाली सेल्स जिसमें हमें डेटा चाहिए, ये हम सपोज कर लेते हैं इधर भी जून जुलाई अगस्त सितंबर पूरा लंबा डेटा लिखा हुआ है और हमको इस सेल में भी डेटा चाहिए वही वाला, तो हम सबसे पहले सिंपली सारी सेल को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इज इक्वल टू का फॉर्मूला लगाएंगे और उसमें हम लिखेंगे B two B three minus C three, और ये फॉर्मूला जैसे हम एंटर मारेंगे तो ये पूरी सेल के अंदर, जो ये पूरी सेल दिख रही है इसके अंदर पूरा फॉर्मूला हर सेल के अंदर लग जाएगा। सिंपल हमने एंटर मार दिया तो ये सिर्फ एक ही सेल में कॉपी हुआ है, बाकी सेल में नहीं आया, हमें ड्रैग करना पड़ेगा। लेकिन इसका तरीका मैं शॉर्टकट की आपको बताऊं, इज इक्वल टू हम लगाएंगे B three minus C three, B three minus C three. अभी मैंने आपको सिंपल एंटर मार के दिखाया तो वो सिर्फ एक सेल में लगा। अगर हम कंट्रोल प्रेस करके कंट्रोल के साथ एंटर मारेंगे तो हर सेल के अंदर ये फॉर्मूला कॉपी पेस्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल होता है Relative Reference. अगर हम सिंपल एंटर मारेंगे तो जिस सेल में हमने इज इक्वल टू लिखा है उसी सेल में डेटा आएगा, लेकिन कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो सारे सेल में डेटा कॉपी हो जाएगा। इसको बोलते हैं Relative Reference MS Excel के अंदर। उसके बाद आता है Absolute Reference. इसी तरह हमारे पास Absolute Reference आ जाता है। जैसे कि हमारे पास एक नेम की लिस्ट है, उसके बाद ग्रेड के टोटल्स हैं, सौ में से किसको कितने नंबर मिले, एटी फाइव सेवेंटी सिक्स। हम उनका परसेंटेज निकालें तो हम सिंपली क्या करेंगे, इज इक्वल टू का फॉर्मूला लगाएंगे, उसके अंदर eighty five B four divided by B three. तो जैसे हम एंटर मारेंगे तो हमारे पास परसेंटेज आ गई। तो हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया B four into B three, तो ये हमारा परसेंटेज आ गई। जैसे हम इसको नीचे सेल को ड्रैग करेंगे तो हमारी सबकी परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगी, लेकिन सबकी परसेंटेज नहीं आ रही है।
क्योंकि यहाँ पे गड़बड़ क्या है, ये 76 को 85 से डिवाइड कर दे रहा है। देखो मैं डबल क्लिक करके दिखाता हूँ, बी फाइव को बी फोर से डिवाइड कर दे रहा है, इसी तरह से बी एट को बी सेवन से डिवाइड कर दे रहा है, क्योंकि ये हमने फॉर्मूला लगाया है eighty five divided by hundred percent. तो अगर हमको ये फॉर्मूला बी थ्री कॉन्स्टेंट रखना है और बाकी नीचे वाली वैल्यू चेंज करनी है, क्योंकि हमें ग्रेड टोटल तो सेम रखना है, हंड्रेड परसेंट में ही सबके मार्क्स मिलेंगे, तो हमें सिंपली क्या करना है, जैसे ही हमको यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और ये कर्सर ब्लिंक कर रहा होगा, हमें सिंपली एफ फोर वाली की प्रेस कर देनी है। अपने कीबोर्ड में जाएंगे और एफ फोर प्रेस कर देंगे तो ये डॉलर का साइन बन जाएगा B four dollar B three. तो ये हमारी जो हंड्रेड वाली वैल्यू है ये लॉक हो जाएगी और ये सारी डिजिट हंड्रेड से ही डिवाइड होंगी, अपने से ऊपर वाली डिजिट से डिवाइड नहीं होंगी। तो अभी देखो एट्टी फाइव आ गया, जैसे मैं इसको नीचे ड्रैग करूँगा पूरा पकड़ के तो ये सारी परसेंटेज सेम आ जाएगी। अगर सेवेंटी सिक्स है तो सेवेंटी सिक्स, एट्टी फाइव है तो एट्टी फाइव, नाइन्टी सिक्स है तो नाइन्टी सिक्स। इसके पहले ये ले रहा था Relative Reference, कंट्रोल जेड करके मैं आपको दिखाता हूँ, इसको बोलते हैं Relative Reference. जो हमने पीछे फॉर्मूला का फॉर्मेट लगाया है एट्टी फाइव डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो वही फॉर्मेट ये यहाँ पे लगा दे रहा है fifty six divided by forty three. लेकिन अगर हमको Relative Reference नहीं लगाना तो हम सिंपली एफ फोर प्रेस कर देंगे और उसके बाद अपना फॉर्मूला कॉपी मतलब ड्रैग डाउन कर देंगे नीचे तक ऐसे, तो ये हमारी एग्जैक्ट परसेंटेज वैल्यू आ जाएगी फिफ्टी सिक्स सिक्सटी फाइव। तो इसको हम बोलते हैं अब जैसे यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगा है वो देखने के लिए हम डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे एट्टी सिक्स वाले पे तो हमें सिंगल सिंगल का फॉर्मूला दिखेगा। लेकिन अगर हमें पूरी शीट का फॉर्मूला देखना है कि हर पूरी शीट में क्या क्या फॉर्मूला लगा हुआ है, तो उसके लिए हम सिंपली फॉर्मूला बार में जाएंगे और उसके अंदर यहाँ पे शो फॉर्मूला का ऑप्शन आएगा। जैसे ही हम शो फॉर्मूला क्लिक कर देंगे तो ये शो फॉर्मूला हमें दिखा देगा कि कौन सी सेल में क्या फॉर्मूला लगा हुआ है। अभी मैं आपको छोटा करके दिखाता हूँ। जैसे कि ये परसेंटेज वाली में B four divided by B three, B five divided by B three, B six divided by B three, और जैसे ही मैं शो फॉर्मूला को अनचेक कर दूंगा तो ये फॉर्मूला भाग जाएगा और यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी। तो फॉर्मूला अगर आपको पूरी शीट का या पूरे आपको बहुत सारे डेटा का फॉर्मूला एक साथ देखना है कि क्या क्या फॉर्मूला इसमें लगा हुआ है, तो आपको सिंपली क्या करना है, फॉर्मूला बार के अंदर जाना है और शो फॉर्मूला पे क्लिक कर देना है, तो हमारा एक फॉर्मूला दिख जाएगा इस सेल के अंदर हमारा कौन सा फॉर्मूला लगा हुआ है। ये सारी सेल हंड्रेड परसेंट से डिवाइड हो रही है तो इनकी परसेंटेज निकल के आ रही है, तो इसको बोलते हैं हम Absolute Reference. तो अभी हमने देखा Relative Reference, अभी हमने देखा फिर उसके, उसके बाद देखा Absolute Reference. तो अब हम देखें Mixed Reference, जो एक ही कैलकुलेशन के अंदर या एक ही शीट के अंदर हमें दोनों रेफरेंस लगाने पड़ जाएँ। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ, यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएंगे, हमको इस रो की, इस वाली रो की इस वाली कॉलम में मल्टीप्लिकेशन करनी है। जैसे कि दस की मल्टीप्लाई एक में करके यहाँ दस आएगा और यहाँ दस की दो में करके बीस आएगा, तो बीस की दो में करके यहाँ पे चालीस आना चाहिए। तो उस हिसाब से हम आ, अपना फॉर्मूला लगाएंगे। फिलहाल हम यहाँ लगा रहे हैं इज इक्वल टू टेन, तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे इज इक्वल टू C four multiply by ten मतलब B five C four multiply by B five तो यहाँ पे दस आ गया। और इसको मैं अगर नीचे ड्रैग कर देता हूँ पकड़ के तो यहाँ पे पूरा ये देखो कितनी गलत कैलकुलेशन आ गई है। गलत कैलकुलेशन इसलिए आई है क्योंकि ये यहाँ पे डबल क्लिक करके मैं आपको दिखाता हूँ, ये C five into B six ले रहा है C five into B six तो ये बीस की मल्टीप्लाई उससे पहले वाले में कर रहा है। मतलब बीस बीस की मल्टीप्लाई दस में दो सौ, तीस की मल्टीप्लाई दो सौ में छः सौ, चालीस की मल्टीप्लाई छः सौ छः हज़ार में तो चौबीस हज़ार। तो ये Relative Reference ले रहा है। लेकिन अगर हमको इसको Absolute Reference दिलाना तो हम बी फाइव पे जाएंगे। जैसे कि ये C four into B five है, हमें अपना सी फोर लॉक करना है तो हम अपना कर्सर को सी फोर पे लाएंगे और एफ फोर प्रेस कर देंगे। जैसे ही एफ फोर प्रेस कर देंगे तो हमारी सी फोर वाली वैल्यू सी फोर वाली वैल्यू वन सेव हो जाएगी। और जैसे हम एंटर मारेंगे, जैसे कि सी फोर है वन, तो ये सेव हो गया। इसकी मल्टीप्लाई दस में होगी, बीस में होगी, तीस में होगी, चालीस में, पचास में, तो यहाँ पे हमारा दस, बीस, तीस, चालीस, पचास आएगा। तो जैसे हम इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो हमारा फॉर्मूला बिल्कुल सही काम कर देगा, ये देखो। लेकिन अगर हम इसी को राइट में ड्रैग कर देते हैं तो ये दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, क्योंकि हमारी वैल्यू वन लॉक हो चुकी है, हर हर जगह वन से मल्टीप्लाई हो रही है। हमको ऐसा नहीं करना है, तो हमको सिंपली क्या करना है, तो सिंपली Mixed Reference दिखाने के लिए मैं आपको फॉर्मूला लगा के दिखाता हूँ। यहाँ पे हम इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे बी फाइव को और इसमें हम F four F four F four dollar B five, तो हम ये फॉर्मूला लगाएंगे। इसका मतलब हो गया बी फाइव वाली हमारी रो लॉक हो गई है। उसके बाद मल्टीप्लाई और उसके बाद सी फोर। जैसे हम सी फोर पे आएंगे तो हमको डॉलर एफ फोर को दो बार प्रेस करना होगा, एफ फोर एफ फोर। इसका मतलब देखो डॉलर बी फाइव का मतलब तो बी वाली रो हमारी लॉक हो गई है और सी के बाद डॉलर लगने के बाद ये चार हो गया, मतलब इस वाली लाइन में पहले एक का मल्टीप्लाई होगा, फिर पाँच का, फिर छः का, फिर सात का, फिर आठ का, या एक दो तीन चार पाँच का ऐसे। और जैसे हम एंटर मारेंगे तो यहाँ पे दस का मल्टीप्लाई होके एक में तो दस आ चुके हैं और बीस का मल्टीप्लाई होकर बीस आएगा। ऐसे दस बीस तीस चालीस पचास, ऐसे हम नीचे ड्रैग करेंगे तो ये दस बीस तीस चालीस पचास और ऐसे ही दस दूनी बीस, बीस दूनी चालीस, तो ऐसे आएगा। जैसे मैं इसको ड्रैग करता हूँ राइट में तो ये formula same to same copy हो जाएगा। ये देखो जहाँ भी आप कॉपी करेंगे, मैं इसे दो सौ को दिखा रहा हूँ, पाँच इंटू चालीस, चार पंजे बीस, तो यहाँ पे दो सौ आ गया। पचास इंटू पाँच ढाई सौ, तो ऐसे हमारा पूरा फॉर्मूला आ सकता है। और कंट्रोल, अगर हमें देखना है कि इसमें फॉर्मूला कौन सा लगा हुआ है तो हम कंट्रोल और टिल्ट प्रेस करेंगे। कंट्रोल और टिल्ट, हम फॉर्मूला देखना है तो हम सीधे फॉर्मूला बार में जाएंगे और शो फॉर्मूला पे क्लिक कर देंगे। तो जहाँ जहाँ भी फॉर्मूला लगा होगा वो हमें फॉर्मूला दिख जाएगा, इसमें कौन सी सेल में कौन सा फॉर्मूला लगा हुआ है। ये देखो सब जगह D five into D four, B seven into D four, B seven into D four, E four, सब कुछ जो भी फॉर्मूला है। और फॉर्मूला बार के ऊपर जाके कंट्रोल प्लस टिल्ट, कंट्रोल और टिल्ट, जो कंट्रोल और टिल्ट वाला शॉर्टकट है वो हम दबाएंगे तो हमें फॉर्मूला दिख जाएगा।
और हम हाइड फार्मूला भी कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, फार्मूला हाइड हो जाएगा, हमारे नंबर्स आ जाएंगे। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया Relative Reference, Absolute Reference और Mixed Reference क्या होता है MS excel के अंदर और उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें
और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching, have a nice day, bye bye. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।